आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक arthritis यानी कि जोड़ों का दर्द, उसके बारे में आज हम देखने वाले हैं। आज बहुत सारे लोग हैं जो कि arthritis या जोड़ों के दर्द से परेशान हैं, जिनको घुटने का दर्द होता है या कमर में दर्द होता है, तो ऐसे दर्द से बहुत सारे लोग आज परेशान हैं। जो मोस्ट ऑफ टाइम के जो महिला होती है उनका एज अगर फोर्टी फाइव फिफ्टी के अबव हो जाता है, ऐसी महिलाओं में ये इसका प्रमाण अधिकतर हमें हमें देखने को मिलता है। तो इसके पीछे का रीज़न भी हो सकता है कि जो मेनोपॉज होता है उसी टाइम अगर पीरियड स्टॉप हो जाते हैं तो हार्मोनल चेंजेस होने की वजह से या हार्मोनल इम्बैलेंस होने की वजह से भी ये हो सकता है, या कैल्शियम की कमी जो सेवन डेली जो हम कैल्शियम की मात्रा लेते हैं उसमें भी कमी होने की वजह से भी बोन के हड्डी पसलियों का दर्द या हड्डी पसली कंप्लेंट्स हमें स्टार्ट होने को हो जाती है। तो ऐसे ही एक टॉपिक जो कि arthritis, उसके बारे में आज देख लेंगे। बहुत सारे लोग परेशान हैं तो चलो स्टार्ट करते हैं उसके बारे में। सो, ये एक्चुअल टॉपिक स्टार्ट करने से पहले हम उसकी एनाटॉमी और फिजियोलॉजी को जान लेंगे। जो हमारी बॉडी है वो कैसी बनी होती है, किस कौन कौन से चीज़ों से बनी होती है, कौन कौन सी सिस्टम वहाँ पर प्रेजेंट होती है। So our body is made by different components, जो टिश्यू वगैरह होती है, सेल्स होते हैं, बहुत सारे ऑर्गन्स होते हैं, ऑर्गन सिस्टम होती है उसकी, उस उस सभी से क्या होता है हमारी बॉडी डेवलप होती है। लाइक अगर नर्वस सिस्टम है तो नर्वस सिस्टम का फंक्शन क्या होता है, नर्व प्रोवाइड करना या हमें कुछ मैसेज वगैरह है जो ब्रेन को प्रोवाइड करने का, या सर्कुलेटरी सिस्टम बोला तो दिल का सिस्टम होता है जो कि ब्लड सर्कुलेशन करने का, पूरा बॉडी के लिए खून दौड़ने का काम क्या कौन करता है, सर्कुलेटरी सिस्टम करता है। या यूरिनरी सिस्टम बोला तो यूरिन पास करने का काम, या एक्सक्रेटरी जो प्रोडक्ट्स है, वेस्ट प्रोडक्ट है, वो ब्लड में का वेस्ट प्रोडक्ट निकालने का काम यहाँ पर किडनी लीवर वगैरह करते हैं। तो ये सारे बहुत सारे सिस्टम क्या होती है, फंक्शन करती है, सब सिस्टम मिलके फंक्शन करती है। अगर आपको किसी एक काम को कंप्लीट करना है तो हम क्या करते हैं, टीम वर्क करते हैं। तो टीम वर्क करके क्या करते हैं, उसी काम को कंप्लीट करते हैं। उसी तरह हमारे बॉडी में भी बहुत सारे सिस्टम्स प्रेजेंट रहती है और वो क्या करती है, एक पर्टिकुलर काम या हमारा जो बॉडी है डेली जो लाइफ है और डेली लाइफ या डेली एक्टिविटीज़ पार करने के लिए हेल्प करती है। तो ऐसे में हमारी जो मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम होती है, वो सब सिस्टम में जो मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम है, जिसे हम हड्डी पसली या हड्डी मसल्स की जो सिस्टम है वो बोलते हैं, वो क्या करती है, जो हमारे बॉडी को शेप वगैरह साइज देने का काम करती है, मसल्स हड्डियाँ। सो अगर कभी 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 उसमें अगर कोई दर्द होता है तो हमें पूरे बॉडी में उसका दर्द महसूस होता है। अगर आप किसी ऑर्गन को मैं पेन है तो हम उसी पर्टिकुलर ऑर्गन में हमको पेन महसूस हो सकता है या दर्द महसूस हो सकता है। लेकिन अगर हड्डी का वगैरह है तो पूरा, अगर इधर पैर को दर्द हो रहा है तो पूरा पैर हमारा क्या होगा, दर्द महसूस करेगा। सो हड्डी पसली का दर्द थोड़ा ज़्यादा रहता है।
So skeleton provide stability and shape to the body with protection of the vitals organs. जो स्केल्टन uh, है, जो कि हड्डियाँ है, हड्डियों का फंक्शन क्या रहता है, हमारे बॉडी को ठीक से आकार प्रोवाइड करना। और जो ऑर्गन्स है, वाइटल्स ऑर्गन्स है, लाइक लंग्स वगैरह है, हमारे फेफड़े है या हमारा दिल है, हार्ट है, तो हार्ट को क्या होता है अंदर उसको सिक्योर रखने के लिए यहाँ पर ये स्केल्टन का यूज़ किया जा, वो यूज़ होता है, या हड्डियों का इस्तेमाल होता है, या हड्डी उसका फंक्शन करता है। सो, जो नेक्स्ट पार्ट आता है इसमें वो रहता है जॉइंट्स। सो मोस्ट ऑफ जो जोड़ो जोड़ होते हैं, तो जो जॉइंट्स होते हैं उनके बीच में ही पेन होना स्टार्ट होता है। हमें कभी भी मिडल या हड्डी में पेन नहीं होता है, वो जॉइंट में पेन होता है, क्योंकि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है वैसे वैसे क्या होता है, जो जॉइंट्स होते हैं वो डिजनरेट हो जाते हैं। लाइक हमें अगर कोई स्क्रू वगैरह है, हम आ, साइकिल या कहीं पे हम क्वार्टर पिन बोलते हैं वो डालते हैं, या कोई स्क्रू डालते हैं पैडल में वगैरह रहता है पैडल में, तो पैडल में वो क्या होता है, हम कंटिन्यू उसको अगर चलाते हैं साइकिल तो क्या होता है, पैडल का जो स्क्रू होता है उसका जो बोल्ट्स वगैरह होते हैं वो क्या होते हैं, लूज हो जाते हैं, या उसका जो शेप वगैरह वो सब निकल जाता है, जो उसके लाइनिंग होते हैं वो भी निकल जाता है। उसी तरह हमारे जॉइंट्स होते हैं, जॉइंट्स में भी क्या होता है, जो कि शॉक ऑब्जर्वर का फंक्शन वगैरह करने वाला डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स रहता है, या कोई फ्लूइड रहता है, वो भी क्या होता है, ख़राब हो जाता है और वो स्टक हो जाता है, उसकी वजह से पेन वगैरह महसूस होता है। तो ये जॉइंट्स, यहाँ पर दो प्रकार के जॉइंट्स दिखाए गए हैं। जॉइंट्स क्या करते हैं, हमें मूवमेंट प्रोवाइड करने का काम करते हैं। अगर हमको चलना है, अगर चलना है, हमारा जो अगर पैर स्ट्रेट ही पैर है, पैर अगर सीधा पैर है, अगर पैर बीच में नहीं मुड़ता है, घुटनों में नहीं मुड़ता है, तो हम चल नहीं सकेंगे, ऐसा में ऐसा बड़ा बड़ा ऐसा चलना पड़ेगा। तो ये जो जॉइंट्स है वो क्या करते हैं, मूवमेंट करने का काम करते हैं। और कभी-कभी क्या होता है, ऐसे जॉइंट्स में अगर कोई खराबी आ जाती है तो ऐसे टाइम में क्या होता है, ये जॉइंट्स अपना फंक्शन करना अच्छी तरह से फंक्शन नहीं करते, उसकी वजह से हमें क्या होता है, पेन वगैरह महसूस होता है या दर्द महसूस होता है। तो जो पहला जॉइंट्स यहाँ पर दिखाया है वो जॉइंट्स है नी जॉइंट्स या सादा सिंपल जॉइंट्स है। तो उसमें दो, दो बोन है, दो बोन के बीच में यहाँ पर दिखाया गया है कि कार्टिलेज वगैरह प्रेजेंट रहते हैं, मेनिस्कस वगैरह प्रेजेंट रहते हैं, सो हाइलुरोनिक एसिड वगैरह प्रेजेंट है, जो दो बोन के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स यहाँ पर दिखाया गया। और दूसरा जॉइंट्स है, वो दूसरा जो जॉइंट है वो हिप जॉइंट्स है, हिप जॉइंट है। यहाँ पर बॉल एंड सॉकेट टाइप का जॉइंट है, यहाँ पर एक सॉकेट है उसमें एक बॉल रहता है और जो मूवमेंट करता है, हम जो पैर का मूवमेंट करते हैं, कमर में अगर हम पैर को हिलाते हैं तो यहाँ पर हिप जॉइंट में जो बॉल है वो क्या होता है, हिलता है। तो उसी तरह से यहाँ पर एक जॉइंट बताए गए। अब कभी कभी वही जॉइंट में अगर कोई तकनीकी खराबी होती है, कोई प्रॉब्लम आ जाता है, वो जॉइंट डिजनरेट होता है, या कभी कभी जॉइंट का जो टिश्यू वगैरह होता है, जो सेल्स होता है वो बढ़ जाते हैं, उनकी साइज़ बढ़ जाती है, इंक्रीज हो जाती है, कभी कभी डैमेज होता है, ब्रेक होता है, कोई फ्रैक्चर होता है इसमें। ऐसे टाइम में भी थोड़ा थोड़ा चीज़ होता है तभी भी हमें क्या होता है, पेन महसूस होता है।
सो, इसमें जॉइंट्स में क्या क्या प्रेजेंट रहता है थोड़ा एकदम शॉर्टकट में हम देख लेंगे। सो कार्टिलेज जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण इसमें रहते हैं। कार्टिलेज जो है bone edges covered with smooth whitish material called hyaline cartilage. It works as cushion and pressure absorber. So जो कार्टिलेज प्रेजेंट रहते हैं, कार्टिलेज का फंक्शन रहता है कि जो बोन के एजेस है, दो बोन है, दो बोन के बीच में ये प्रेजेंट रहते हैं। अगर बोन को मूवमेंट करना है तो दो बोन को मूवमेंट करने के टाइम दोनों के बीच में कार्टिलेज प्रेजेंट रहते हैं और उसकी वजह से दो बोन एक दूसरे को घिसते नहीं। अगर बोन एक दूसरे से घिस जाते हैं तो क्या हो जाएगा, बोन घिस घिस के घिस घिस के क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा उसका साइज। और कम होने के बाद हमें हमारा एक पैर लंबा एक पैर छोटा ऐसा हो जाएगा। तो ये जो कार्टिलेज है वो शॉक ऑब्जर्वर करने का काम करते हैं, या क्वेश्चन का भी काम यहाँ पर शॉक ऑब्जर्वर का क्वेश्चन का काम यहाँ पर कार्टिलेज करते हैं, जो कि स्मूथ रहते हैं, वाइटिश कलर के रहते हैं। सो नेक्स्ट आता है हमारा menisci. So menisci between the articular cartilage and thin film contain joint joints fluid, जिसके हम हाइलुरोनिक एसिड बोलते हैं। सो जॉइंट फ्लूइड मेनिस्काई में प्रेजेंट रहते हैं, जो कि एकदम थिन थिन फिल्म रहता है, छोटा सा रहता है और उसमें थोड़ा सा जैसे ऑयल रहता है तो ऑयल या एसिड वहाँ पर प्रेजेंट रहता है। तो एसिड का फंक्शन हम किसी अगर बाइक है तो बाइक पे हम क्या करते हैं, ऑयल डालते हैं बाइक में। ऑयल डाला तो क्या होता है, या इंजन में हम क्या करते हैं, ऑयल डालते हैं, इंजन ऑयल डालते हैं। इसमें अगर इंजन ऑयल डालेंगे तो क्या होगा, इंजन का जो फंक्शन है वो क्या होगा, ठीक हो जाएगा, एकदम स्मूथ फंक्शनिंग हो जाएगा। अगर वहाँ पर हम कुछ ख़राब ऑयल डालेंगे या जला हुआ ऑयल या हम बहुत बार बहुत किलोमीटर उसका ज़्यादा यूज़ किया है और वही अगर यूज़ किया वाला ऑयल अगर अगर हम ज़्यादा थिकनेस है उसमें, वो अगर इसमें डालेंगे, इंजन में डालेंगे तो इंजन क्या करेगा, अच्छी तरह से परफॉर्म नहीं करेगा। और परफॉर्म नहीं करेगा तो ये जो हमारा इंजन है वो ज़्यादा हीट देगा या ज़्यादा हॉट हो जाएगा, ज़्यादा गर्म हो जाएगा। और गर्म हो हो जाएगा तो जो बाइक है वो क्या करेगी, ज़्यादा पेट्रोल या इंजन इंजन का क्या करेगी, ज़्यादा इंजन ज़्यादा लेगा वो। जो पेट्रोल डीजल है वो क्या करेगा, एनर्जी ज़्यादा लेगा, उसकी वजह से क्या होगा, जो परफॉर्मेंस है वो नहीं मिल पाएगा। वैसे ही हमारे बोन के बीच में ये फ्लूइड रहता है, साय हाइलुरोनिक एसिड या साइनोवाइल फ्लूइड्स, वो क्या करता है, वो वहाँ पर जो सिक्रेशन जो रहता है उसको स्मूथनेस प्रोवाइड करने का काम, लुब्रिकेशन देने का काम वहाँ पर प्रेजेंट, वो काम वहाँ पर करता है, जो कि मेनिस्काई के अंदर प्रेजेंट रहता है। सो, हम एक्चुअल स्टार्ट करेंगे what is arthritis. So arthritis क्या है? It is disease of joints और joints related tissues causes painful inflammation and stiffness of the joint. So arthritis actually क्या है, जोड़ों का दर्द या हड्डी का दर्द एक्चुअली क्या है, वात क्या है? तो ये एक ऐसा डिसीज़ है जिसमें ये जॉइंट्स का डिसीज़ है, जॉइंट्स का मीन्स जोड़ों का डिसीज़ है, जोड़ों का डिसीज़ है। इसमें कॉजेस पेनफुल इन्फ्लामेशन, वहाँ पर कभी-कभी क्या होता है, दो जोड़ों के बीच या जोड़ों में क्या होता है, दो बोन के बीच या दो हड्डियों के बीच क्या होता है, कभी-कभी इन्फ्लामेशन होता है, सूजन आ जाता है या रेडनेस या उ, उ, उसका जो पार्ट है वो घिस जाता है, या इसकी वजह से क्या होता है, स्टिफनेस आता है। जॉइंट्स में स्टिफनेस आना, स्टिफनेस आना यानी कि क्या होना, अगर हम मूवमेंट करने का प्रयास करेंगे तो हम ठीक से मूवमेंट नहीं कर पाएंगे। अगर हमको हाथ हिलाना है, हाथ को बेंड करना है, पैर को हिलाना है, तो हम क्या, हम ठीक से हिला नहीं सकते पैर को, क्योंकि वहाँ पर ऑलरेडी इन्फ्लामेशन हुआ है, सूजन आया है, तकलीफ हो रहा है, पेन हो रहा है, ये जॉइंट्स पूरी तरह से घिस चुका है, उसकी वजह से क्या होगा, स्टिफनेस आएगा। सो, ये इसको हम arthritis बोलते हैं। So more than hundred types of arthritis यहाँ पर अब तक हंड्रेड डिफरेंट डिफरेंट सौ प्रकार के arthritis प्रेजेंट है। So most common is osteoarthritis और डिजेनरेटिव जॉइंट डिसऑर्डर्स भी हम उसे बोलते हैं। सो osteoarthritis ये क्या है, मोस्ट कॉमन arthritis. अगर अगर हमें बोन में पेन हो रहा है, कहाँ पर भी जॉइंट्स में पेन हो रहा है, तो हम उसको arthritis ही बोलेंगे। सो डिजेनरेटिव जॉइंट डिसऑर्डर्स भी हम इसको बोल सकते हैं, बोलते हैं osteoarthritis, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, जो दो बोन रहते हैं, जो हड, दो हड्डियाँ रहती है जो एक दूसरे को अटैच रहती है, कहाँ पर, जॉइंट में अटैच रहती है, तो जो दो हड्डियों के जो लास्ट एंड है वो क्या होते हैं, दोनों भी घिस जाते हैं। उसकी वजह से क्या होता है, उसका जो डिजेनरेटिव होना मीन्स घिस जाना, उसकी वजह से क्या होता है, वो डिजेनरेटिव हो जाते हैं और उसका शेप साइज थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है, और जो मूवमेंट होता है वो मूवमेंट ठीक से नहीं हो पाता है, उसकी वजह से पेशेंट को पेन वगैरह महसूस होता है, घुटने में दर्द होता है, चलने में तकलीफ होती है। So most common joints affects hip joints, knee joints, spine, ankles. जो मोस्ट कॉमन जॉइंट्स है हमें मोस्ट ऑफ तो आजकल नी जॉइंट में पेन ज़्यादा हो रहा है, कमर में पेन होता है या नी जॉइंट घुटनों में पेन होता है। बाकी एंकल और स्पाइन में ज़्यादा ज़्यादा कम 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 होता है थोड़ा सा। सो, यहाँ पर हेल्दी नी जॉइंट्स जो दो तीन डायग्राम दिखाए गए यहाँ पर इमेजेस है। सो इसमें हेल्दी नी जॉइंट्स जो हमारा नॉर्मल जॉइंट्स रहते हैं वो ऐसा रहता है नी का। और जो अर्थराइटिक है, जो सेकंड वाला दिखाया गया है वो कौन सा है, अर्थराइटिक जॉइंट है। arthritis में क्या होता है, ये जो जॉइंट्स के जो टिश्यूज है वो क्या होते हैं, डिजनरेट हो जाते हैं, वो ख़राब हो जाते हैं, उसका फंक्शन डैमेज होता है, वो डिस्टर्ब हो जाते हैं। उसकी वजह से क्या होता है, इन्फ्लामेशन होता है या सूजन आता है और बाद में पेन महसूस होता है या दर्द महसूस होता है। और जो नेक्स्ट रहता है, जो थर्ड डायग्राम यहाँ पर दिखाई गई है वो है हिप जॉइंट की। हिप जॉइंट में जो कमर का जॉइंट है उसको हम हिप जॉइंट बोलते हैं। वहाँ पर क्या ये दिखाया गया है और वो भी जॉइंट क्या हुआ, एक प्रकार एक साइड से अच्छा है और दूसरा साइड से क्या हुआ है, वो थोड़ा सा ख़राब हुआ है, डिजनरेट हुआ है। So what are the types, कौन कौन से टाइप्स है उसमें हम थोड़ा थोड़ा ओवरलुक देखेंगे कौन कौन से टाइप्स है। तो osteoarthritis पहला टाइप है। osteoarthritis में जो जॉइंट्स है वो क्या होते हैं, डिजनरेट हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। नेक्स्ट वन आता है Rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis में क्या होता है, जो साइनोवियल फ्लूइड वगैरह रहता है, मेनिस्कस वगैरह रहता है, जो हाइलुरोनिक एसिड वगैरह है, वो नियर अबाउट जो टिश्यूज है वो क्या होती है, वो डैमेज हो जाती है, उसकी वजह से Rheumatoid arthritis डेवलप होता है, इन्फ्लेमेशन वगैरह आ जाता है, उसमें गठी गठिया बन जाता है। सो गाउट, सो नेक्स्ट रहता है गाउट। गाउट में क्या होता है, यूरिक एसिड रहता है जो हमारे बोन में हमारे बॉडी में प्रिपेयर होता है यूरिक एसिड, तो यूरिक एसिड जब बनता है वो क्या होता है, तब उसी टाइम जॉइंट्स के बीच में जाके डिपॉजिट हो जाता है। अगर वो जॉइंट्स के बीच में डिपॉजिट हो गया तो क्या होगा, उधर इन्फ्लामेशन आएगा, सूजन दिखेगा और पेन महसूस होगा, ये मूवमेंट नहीं कर पाएगा। सर इन्फेक्शियस एंड रिएक्टिव एक टाइप है, इन्फेक्शियस और रिएक्टिव रिएक्शन की वजह से ऑटोइम्यून डिसऑर्डर्स जो है या के कभी कभी कुछ रिएक्शन वगैरह बॉडी में आ जाती है, उसकी वजह से भी क्या रेडिएशन वगैरह उसकी वजह से भी क्या होता है, इन्फेक्शियस arthritis डेवलप हो सकता है। Then childhood arthritis, childhood arthritis या जुवेनाइल arthritis हम इसको बोलते हैं, वो भी बचपन में देखने को मिलता है। And psoriatic arthritis, psoriatic arthritis बोले तो कभी कभी ये जो सोरासिस है, सोरासिस यानी कि एक स्किन का डिसऑर्डर्स है, त्वचा का डिसऑर्डर्स है, उसमें क्या होता है, किसी भी जहाँ पर जॉइंट्स वगैरह होते हैं वहाँ पर ही क्या होता है, थोड़ा सा खुजली वगैरह आ जाता है। खुजली आने की वजह से थोड़ा सा रेडनेस, थोड़ा सा उधर लाल रंग का थोड़ा सा ईचिंग वगैरह होने की वजह से, खुजली होने की वजह से क्या होता है, इन्फेक्शन जैसा उधर पार्ट होता है जॉइंट्स में, और जो इन्फेक्शन रहता है वो सीधा अंदर जॉइंट्स तक पहुंच जाता है, हड्डियों तक पहुंच जाता है, और उसके बाद वो क्या होता है, उसको सोरेस्टिक arthritis डेवलप हो जाता है। और जो नेक्स्ट रहता है Lupus arthritis, जो ये सारे यहाँ पर आपने टाइप्स देखे। सो इसमें जो हेल्दी जॉइंट्स रहता है तो वो ऐसे नॉर्मल रहता है। अगर arthritis है, ऑर्थो osteoarthritis, वो क्या होता है, ऐसा डिजनरेट हो जाता है बोन। और जो लास्ट नेक्स्ट लास्ट वन दिखाया गया है डायग्राम में, ये है Rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis में क्या होता है, ये जो नियर अबाउट कार्टिलेज वगैरह प्रेजेंट रहते हैं, मेनिस्कस है, हाइलुरोनिक एसिड या साइनोवियल फ्लूइड वगैरह है, वो क्या होता है, वो साइड का जो टिश्यू वगैरह है वो क्या होता है, डैमेज हो जाता है। उसका जो डेब्रिज डेब्रिज वहाँ पर डेब्रिज वहाँ पर डिपॉजिट हो जाता है, जो घान है, जो कचरा कड़ा कबाड़ा है वहाँ पर डिपॉजिट हो जाता है, और उसकी वजह से भी इन्फ्लामेशन होता है, सूजन होती है, सूजन आ जाती है और घुटनों में या कहीं भी जॉइंट्स में, जोड़ों में दर्द महसूस होता है। सो, ये गाउट का दिखाया गया है, ये ऐसा ही इस प्रकार डिपॉजिट होके क्या होता है, ये डेवलप होता है। Then rheumatoid arthritis, rheumatoid arthritis में arthritis में क्या होता है, जॉइंट्स है, जॉइंट्स में क्या होता है, कचरा जमा होता है, जो कि पूरा बोन की नियर अबाउट टिश्यूज वगैरह डेड वगैरह मटेरियल रहता है, कंटेंट रहता है, वो वहाँ पर जाके डिपॉजिट हो जाता है, उसकी वजह से ऐसा इन्फ्लेमेशन होता है। सो ये रहता, ये रहा type. So then psoriatic arthritis, psoriatic arthritis में पर्टिकुलर पार्ट में या बोन में क्या होता है, ये पूरा तरह से डैमेज हो जाता है और अंदर इन्फेक्शन चला जाता है हड्डियों तक। Then lupus arthritis, जो लास्ट में दिखाया गया Lupus arthritis है। सो रिस्क फैक्टर यहाँ पर क्या क्या है, कौन कौन से लोगों को ये होने के चांसेस ज़्यादा है, arthritis होने के चांसेस ज़्यादा है। इसमें ओबेसिटी और ओवरवेट सबसे पहला और सबसे बड़ा फैक्टर यहाँ पर दिखाया गया है, वो है ओबेसिटी फैक्टर। सो ओबेसिटी में क्या होता है, जो ज़्यादा पेशेंट बड़े होते हैं, हेवी होते हैं, जिनका वेट बहुत ज़्यादा होता है, एट्टी नाइन्टी के के जी के नियर अबाउट होता है, अगर हंड्रेड के पार हो जाता है। और इससे लोगों को क्या होता है, मोस्ट ऑफ लोगों को चालीस के पार जैसे वो चले जाएंगे या थर्टी के पार चले जाएंगे तो उनको पेन महसूस होता है, दर्द महसूस होता है, चलने में तकलीफ हो जाती है। क्योंकि अगर देखो कोई भी अगर जॉइंट्स है, शॉकअप है, कोई भी है, तो एक पर्टिकुलर अमाउंट का वो प्रेशर सह सह सकता है, पर्टिकुलर अमाउंट का प्रेशर वो सह सकता है, उसे चल सकता है। अगर उससे ज़्यादा अगर हम उसको ज़्यादा ओवरलोड देंगे तो वो क्या होगा, अल्टीमेटली उसका फंक्शन करना बंद कर देगा या फंक्शन कम करना कम कर देगा। तो ओबेसिटी होने की वजह से या ओबेज होने की वजह से, ओवरवेट होने की वजह से भी क्या होता है, joints pain वगैरह डेवलप होता है, जोड़ों में दर्द होता है। Then injury to joints, कभी कभी क्या होता है, एक्सीडेंटल इंजरी हो जाती है। जो एथलेटिक्स वगैरह लोग रहते हैं, जो कि रनिंग वगैरह कंटिन्यू करते हैं, लॉन्ग जंप, हाई जंप, बहुत सारे जंप के प्रकार है, तो ये सारे जंप वगैरह लगाते हैं, रनिंग वगैरह करते हैं, डेली भागते हैं, दौड़ते हैं, तो ऐसे लोगों में क्या होता है, जो जॉइंट्स होते हैं, जॉइंट्स में क्या होता है, इंजरी हो जाती है, जॉइंट्स में इंजरी होती है, या कभी कभी जो लिगामेंट वगैरह जॉइंट्स के नियर अबाउट साइड में प्रेजेंट रहते हैं, तो वो भी क्या होता है, टेंडन लिगामेंट में भी कोई टीयर वगैरह आ सकता है। थोड़ा बहुत भी टीयर आया तो क्या होगा, पेन महसूस होगा। तो इसको हम अगर जॉइंट्स में पेन होना स्टार्ट हुआ तो हम उसको arthritis बोलेंगे। सो थोड़ा सा भी कोई इंजरी वगैरह होता है तो arthritis डेवलप हो सकता है इंजरी होने की वजह से। या कभी कभी क्या होता है, जो टिश्यू ग्रोथ वगैरह होता है उसकी वजह से भी arthritis हो सकता है। Then occupational occupational habits हम जिसे बोलेंगे, ऑक्यूपेशनल हैबिट्स या ऑक्यूपेशनल जो कि रिस्क फैक्टर है ऑक्यूपेशन। कभी कभी कौन कौन से लोगों का ऐसा रहता है कि कंटिन्यूस उनको स्टैंडिंग रहना पड़ता है। लाइक ऑपरेशन थिएटर में हम देखें तो कभी कभी मोस्ट ऑफ केसेस में सात सात आठ आठ घंटे तक कभी कभी Surgery चलती है, तो हमें कंटिन्यूस स्टैंडिंग रहना पड़ता है। ऐसे टाइम में या कभी कभी कंपनी में जो लोग काम करते हैं उनका फिक्स का डेली का काम है, ऐसे लोगों में ऑक्यूपेशनल लोग जो एक रिस्क फैक्टर यहाँ पर मौजूद है, जो ऐसे लोगों को भी ये डेवलप होने के चांसेस है। Then next one is genetics. Genetics causes है। जेनेटिक कॉजेस में अगर मेरे मदर को है तो फिर उनके बच्चे को आएगा, अगर उसको बच्चे को है तो उसके बच्चों को आ जाएगा, ये जेनेटिकली चलते आएगा। मेरे पापा को था तो मुझे भी आएगा, arthritis डेवलप हो जाएगा, मुझे है तो मेरे बच्चों को भी हो जाएगा। तो इसी तरह से जेनेटिकली ये क्या होता है, एक दूसरे से कैरी हो जाता है। सो डायग्नोस्टिक मेजर्स क्या क्या अवेलेबल है, हम कौन कौन सी चीज़ों से पता लगेंगे कि भाई इसको arthritis हुआ है या arthritis सी है, कौन सा arthritis है। तो इसमें क्लिनिकल एग्जामिनेशन, क्लिनिकल एग्जामिनेशन में हम पेशेंट का फिजिकल असेसमेंट करेंगे, डाटा कलेक्शन करेंगे। सो फिजिकल असेसमेंट में पेशेंट का सब हम हेड टू टू असेसमेंट करते हैं, तो उसमें सब उसका मूवमेंट चलता कैसा है, क्या होता है, कहाँ पेन होता है, पेन इंटेंसिटी कितना है, क्या, ये सब हम क्लिनिकल एग्जामिनेशन में जो कि डॉक्टर लोग क्या करते हैं, आइडेंटिफाई कर लेते हैं। Then history collection, so history collection में पहले कभी ऐसा हुआ था क्या, कोई मेडिसिन वगैरह लिया है क्या, उसके लिए ये सारे क्वेश्चन वहाँ पर पूछे जाते हैं। या हिस्ट्री में कभी कहाँ से गिरे हो क्या, या कौन कौन सा खेल खेलते हो, कभी कुछ खेला है या क्या है, वो सब की जानकारी यहाँ पर हिस्ट्री कलेक्शन में मिलती है और उसकी वजह से भी हम डायग्नोस करना आसान हो जाता है। Then next आता है सीटी स्कैन। वो तो सीटी स्कैन में ईच एंड एवरी टिश्यू का जो स्लाइड्स स्लाइस में हम क्या करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट स्लाइस में टिश्यू को हम स्टडी करते हैं सीटी स्कैन में, कंप्यूटराइज्ड टोमोग्राफी उसको बोलते हैं। तो इसमें भी हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं टिश्यू की ग्रोथ कहाँ हुई है, कुछ है, कुछ ब्रेक वगैरह हुआ है। Then x ray, x ray तो जो नॉर्मल है वो टू डी वगैरह हम देखते हैं इसमें एक्सरे में। सो एक्सरे में अगर कहीं फ्रैक्चर वगैरह हुआ है, कुछ लिगामेंट वगैरह टीयर हुआ है तो इसको हम उसमें देख सकते हैं, या कुछ डिपोजिशन वहाँ पर कुछ हुआ है तो ये सब उसमें देखेंगे। Then blood test, blood test में एस आर लेवल और सी आर पी जो क्रिएटिनिन लेवल है वो भी हम उसमें देख लेंगे, उसकी लेवल बढ़ जाती है, सी आर पी का लेवल अगर बढ़ जाती है तो भी ऐसे डेवलप पेन वगैरह हो सकता है, arthritis के चांसेस है। सो साइन एंड सिम्टम्स इसमें क्या क्या मौजूद रहते हैं, क्या क्या साइन एंड सिम्टम्स डेवलप हो सकते हैं। यहाँ पर जॉइंट पेन तो जो मोस्ट एंड मेजोरिटी सिम्टम है कि joints pain, बहुत सारे लोगों को घुटनों में दर्द होता है, या कहीं भी कमर में दर्द होता है, या स्पाइन में पीछे बैक में दर्द हो रहा है, यार बैठा है तो ठीक से बैठ नहीं हो रहा है, सोया तो भी पेन हो रहा है, कुर्सी पे बैठा तो पेन हो रहा है, चला तो भी एंकल में दर्द हो रहा है, तो ऐसे टाइम में हम उसको joints pain डेवलप होता है, joints pain होते हैं। Then joint stiffness, joint stiffness बोले तो at morning time up to thirty minutes. कभी कभी क्या होता है, अगर Rheumatoid arthritis वगैरह उसको है तो अगर पेशेंट सुबह सुबह नींद से उठता है तो सुबह सुबह उठने के टाइम वो ठीक से चल नहीं पाता है, क्योंकि उसको ऑलरेडी जॉइंट स्टिफनेस हुआ है। जॉइंट स्टिफनेस हुआ है बोले तो जॉइंट हार्ड हो चुकी है, जॉइंट ठीक से फंक्शन नहीं कर रहे, मूवमेंट नहीं कर रहे, अगर थोड़ा भी जॉइंट को मूवमेंट किया तो पेन हो रहा है, ठीक से चलने को नहीं हो रहा है। सो ये जॉइंट स्टिफनेस मॉर्निंग टाइम में और मोस्ट ऑफ पेशेंट को होता है। Then redness, redness बोले तो उसमें थोड़ा सा सूजन आ जाता है, रेडनेस हो जाता है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है। Then swelling inflammation होता है। Then tenderness और वही इसमें और इमोबिलिटी, इमोबिलिटी बोले तो वो ठीक से चल नहीं सकता है, जॉइंट की मूवमेंट नहीं कर सकता है। अगर मेरे कमर में दर्द है तो मैं पैर नहीं हिला सकता है, मेरे हाथ में दर्द है तो मैं हाथ ऐसा रोटेट नहीं कर सकता है, हिला नहीं सकता है। सो ये सारे सिम्टम्स देखने को मिल जाते हैं। और जो फाइनल और मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट इसमें ट्रीटमेंट का है, सो ट्रीटमेंट क्या क्या अवेलेबल अभी तक मार्केट में है या हम क्या क्या ट्रीटमेंट से उसको बचा सकते हैं या प्रिवेंट कर सकते हैं। सो इसमें मेडिकल मैनेजमेंट हम सबसे पहले कभी भी सर्जिकल मैनेजमेंट में नहीं जाते, हम पहले नॉर्मल मेडिकल मैनेजमेंट में जाते हैं या नॉर्मल जो नर्सिंग मैनेजमेंट है उसमें जाते हैं। तो मेडिकल मैनेजमेंट में हम देख लेंगे हेल्दी लाइफ स्टाइल या हेल्दी बिहेवियर हम मोस्ट वैल्यूएबल थिंग्स यहाँ पर दी गई है, क्योंकि हेल्दी बिहेवियर बोले तो हम हमें वेट कम करना है, वजन कम करना है, थोड़ा सा खाने पीने में ध्यान देना है, हमारे डाइट में कैल्शियम का वगैरह टैबलेट रखना है ठीक से। Then smoking cessation, smoking बोले तो कभी कभी स्मोकिंग करने की वजह से भी ये डेवलप हो सकता है, सो स्मोकिंग वगैरह कम करना है।
Then pain reliever, जो पेन रिलीवर रिलीवर जो स्प्रे वगैरह होते हैं, मूव स्प्रे वगैरह है, हम वोलिनी जेल वगैरह वो लगाते हैं। सो पेन रिलीवर भी हमें ट्राई करना है। Then intra articular injection, intra articular injection बोले तो हम सीधा बोन में इंजेक्शन देते हैं और कुछ टाइम के लिए उसको थोड़ा सा दर्द कम महसूस होता है। सो, इसमें केनाकॉर्ट वगैरह इंजेक्शन है, लंबर में हम वगैरह पंक्चर करके हम उसको दे सकते हैं, देते हैं सीएम की मदद से, एक्सरे की मदद मदद से हम क्या करते हैं, ये केनाकॉर्ट वगैरह इंजेक्शन देते हैं। देन जो कॉर्टिसोन रहता है सब। So radiation frequency ablation, radiation frequency ablation नाम का भी एक नया थोड़ा सा टेक्निक है। उसमें हम क्या करेंगे, नर्व ब्लॉक करेंगे या पर्टिकुलर पार्ट, लेकिन मेरा हाथ है तो हाथ में क्या करेंगे हम, रूट ब्लॉक या नर्व ब्लॉक करेंगे। ऐसा किया तो हमारा जो आगे का हाथ है उसमें पेन नहीं होगा। सो रेडिएशन फ्रीक्वेंसी एब्लेशन है। Then joints injection, joints injection में हम इंजेक्शन जॉइंट्स में क्या करेंगे, जो साइनोवाइल फ्लूइड वगैरह या हाइलुरोनिक एसिड वगैरह है उसका हम क्या करेंगे, जॉइंट्स में इंजेक्ट कर लेंगे, फ्लूइड हम इंजेक्ट करेंगे। उसकी वजह से अगर किसी के जॉइंट्स में थोड़ा सा फ्लूइड लेवल कम हो गया है, फ्लूइड लेवल बोले तो जैसे हमारे बाइक में इंजन में इंजन ऑयल रहता है, इंजन ऑयल क्या करता है, इंजन का फंक्शन स्मूथ करने का काम करता है, वैसे ही हमारे जॉइंट्स में ये फ्लूइड प्रेजेंट रहता है, एसिड प्रेजेंट रहता है। एसिड की मात्रा अगर कम होती है तो एसिड अपना तो जॉइंट्स अपना काम करना कम कर देते हैं या काम करना डिस्टर्ब कर देते हैं, काम ठीक से नहीं कर पाते। तो ऐसे टाइम में हम क्या करेंगे, उसको जॉइंट में इंजेक्शन देंगे और इसमें एसिड, हाइलुरोनिक एसिड या साइनोवाइल फ्लूइड हम उसमें इंजेक्शन से उसको देते हैं। ये रहा मेडिकल मैनेजमेंट। अब नेक्स्ट आता है surgical management. So surgical management में अगर ऐसे भी ठीक नहीं हो रहा है, कुछ भी हमने दवा दी, कुछ आयुर्वेदिक उपचार किए उस पर तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो ऐसे टाइम में हम नेक्स्ट मैनेजमेंट की तरफ जा सकते हैं या जाएंगे, जो कि सर्जिकल मैनेजमेंट है। अगर मेडिकल मैनेजमेंट से थिंग्स चीज़ें कंट्रोल नहीं हो रही, हाथ में नहीं आ रही है, तो हम क्या करेंगे, सर्जिकल मैनेजमेंट में जाएंगे। सो इसमें एथरोस्कोपी करेंगे। पहले एथरोस्कोपी में हम एक कैमरा होल डालते हैं, थोड़ा सा होल बोन में उधर निकल लेते हैं और उसके उसके बाद उसमें स्कोप डालते हैं, दूरबीन डालते हैं, कैमरा डालते हैं। कैमरा डालने के बाद अंदर देखते हैं कि कहाँ पे क्या तकलीफ हो है, कुछ प्रॉब्लम है। जॉइंट्स को देखते हैं, कभी इधर उधर जॉइंट्स का मूवमेंट करके देखते हैं। सो मूवमेंट करके देखने के बाद हमें पता चलता है कि कुछ वहाँ पर कुछ टिश्यू वगैरह इंक्रीज हुआ है या मेनिस्कस वगैरह रिपेयर करना है, कुछ ब्रेक हुआ है। तो ऐसे टाइम में हम क्या करेंगे, एथरोस्कोपी करेंगे। या देन नेक्स्ट आता है arthroplasty. arthroplasty में बोन का वगैरह हम प्लास्टी करेंगे, अंदर कुछ है तो इम्प्लांट वगैरह डाल के उसको थोड़ा सा ठीक करते हैं, बॉन्ड वगैरह हम डाल के उसको ठीक करेंगे। Then Joint replacement जो सबसे बड़ी चीज़ आती है वो आती है joint replacement की। सो jont replacement में हमें बायलैटरल हिप रिप्लेसमेंट हमने सुना होगा कि total knee replacement, total bilateral hip replacement या लेफ्ट हिप हिप रिप्लेसमेंट, वो बहुत सारी चीज़ें तुमने सुनी होगी अभी तक। सो स्पाइन में अगर है तो इंस्ट्रूमेंटेशन वगैरह Surgery होती है, L five L four lumbar fixation plus instrumentation, ये बहुत सारे ऐसे Surgery के नाम आपने सुने होंगे, डॉक्टर ने भी आप आपको बताया होगा कि ये Surgery करना पड़ेगा। सो ये Surgery क्या होती है joint replacement में? अगर हमारा घुटने में दर्द हो रहा है तो हम क्या करेंगे, total knee replacement करेंगे। या अगर किसी पर्टिकुलर पार्ट फ्रैक्चर वगैरह हुआ है वो ठीक से नहीं कर पाते, ऐसे टाइम में भी हम joint replacement कर सकते हैं या करते हैं। सो देन नेक्स्ट आएगा arthroscopic ACL repair. ACL repair जो एसीएल है उसको रिपेयर करेंगे, कुछ फ्रैक्चर वगैरह अंदर क्रैक वगैरह आया है तो उसको हम क्या करेंगे, इथिबॉन्ड से या किसी मट, स्ट्रॉन्ग मटेरियल से क्या करते हैं उसको स्टिचेस लेके हम क्या करते हैं या उसको टाई करके उसको uh, उसका लेंथ वगैरह एडजस्ट करके क्या करते हैं उसको ठीक से रिपेयर करते हैं। तो टू स्मूथिंग जो एसीएल हम Surgery बोलते हैं, ACL surgery, जो ACL surgery में एक्चुअली करते क्या है तो इसमें क्या करते हैं to smoothening the joints edges, जो जॉइंट्स होते हैं दोनों जॉइंट्स के एजेस अगर ये ग्रोथ होती है तो ऐसे टाइम में भी पेन होता है, फ्रिक्शन हो जाता है, फ्रिक्शन की वजह से पेन होता है। तो ये फ्रिक्शन कम करने के लिए हम क्या करेंगे, जो जॉइंट्स है उसको स्मूथ करेंगे। So to repair tendons and ligaments, जो लिगामेंट्स वगैरह है टेंडॉन्स है उसको हम अगर कोई फ्रैक्चर हुआ है, कुछ क्रैक आया है, टूटा है, तो उसको हम रिपेयर करने के लिए भी क्या करते हैं, ये ACL surgery करते हैं। Then clean and to remove the debris from joints, joints से जो कचरा कबड़ा है उसको हम निकालने के लिए, जो डेड टिश्यू वगैरह होते हैं उसको निकालने के लिए हम क्या करते हैं, आर्थ्रोस्कोपिक ACL surgery करते हैं। सो यहाँ पर ये दिखाई गई है सब जो रेडीमेड रेमेडीज़ हॉस्पिटल अभी तक मार्केट में अवेलेबल है। ये जस्ट हमने इंफॉर्मेशन पर्पस दिया गया है, उसका यूज़ अगर आपको करना है तो आप प्लीज़ एक बार डॉक्टर से, किसी फिजिशियन से, कंसल्टेंट से जाके मिलो, उसके बाद ही इस मेडिसिन का यूज़ करना है। सो, ऐसे इसमें डॉक्टर ऑर्थो वगैरह है, देन एडविल arthritis पेन वगैरह इसके लिए हम लेते हैं, ट्रिमेटिल वगैरह है, तो ये बहुत सारी कंपनी के प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल है। डॉक्टर के विदाउट सलाह से आपको नहीं लेना है, उसके डॉक्टर को मिल के ही लेना है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.